हे गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि 40,000 जो SeatAcceptanceFee है NCHM Counselling में, तो उसको कैसे पे करते हैं। एक्चुअली मुझे लगा था कि इस वीडियो को करने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे पास बहुत सारे कॉल्स, बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी तक अपना SeatAcceptanceFee जो है उसको पे नहीं किया है। तो फर्स्ट राउंड में अभी जो SeatAcceptanceFee आपको पे करना है, जो 40,000 आपको पे करना है, उसकी लास्ट डेट 22 सितंबर 2021 तक ही है। तो आप 22 सितंबर से पहले पहले तक अपना SeatAcceptanceFee जो 40,000 है उसको आप पे कर दें। याद रखें जिनको भी COLLEGE अलॉट हुआ है फर्स्ट राउंड में, आप ये 40,000 फ़ी पे कर ही दो। और फर्स्ट राउंड में जिन्हें COLLEGE मिला और वो AllotedColleges से SATISFIED नहीं है, उनको क्या करना होगा, इन, इस चीज़ के लिए ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बना करके रख दिया है, तो आप वो वीडियो, अ, देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ ऊपर आई बटन में मैं देता हूँ, तो आप वहाँ से जाकर के ये वीडियो देख सकते हो। अब फाइनली बात कर लेते हैं कि SeatAcceptanceFee जो है उसको कैसे पे करना है। तो SeatAcceptanceFee पे करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NCHM Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ round 1 seat allotment result for BSc HHA पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने में एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है, जहाँ पे आपको अपना रोल नंबर, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन देने के बाद साइन इन करना होता है। तो यहाँ जैसे ही आप साइन इन करते हो, साइन इन करने के बाद जो आपका प्रोफाइल है वो ओपन होकर के आ जाता है। अब देखो, ये वीडियो मैंने लास्ट ईयर बनाया था NCHM Counselling 2020 के प्रोसेस में, तो ये 2020 में और 2021 में दोनों में ही सेम प्रोसेस से ही, अ, फ़ी जो है 40,000 SeatAcceptanceFee वो पे हो रहा है। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद भी आप सेम इसी प्रोसेस को करके 2021 में भी अपना SeatAcceptanceFee 40,000 पे कर सकते हो। अब यहाँ पे हमने सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है यहाँ लेफ्ट साइड में इस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो तो आपके सामने में इस तरह से एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पे आप देख लोगे view seat allotment result completed है, डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग ये भी कंप्लीटेड है। अगर अभी तक आपने Documents भी अपलोड नहीं किया है तो आप, अ, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करते हैं इसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही आई बटन में मिल जाएगा, तो आप वहां से जाकर के देख सकते हो कि आप अपना डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करोगे। अब यहाँ पे हम लोगों ने सिंपली करना क्या है, पे SeatAcceptanceFee पे यहाँ लेफ्ट साइड में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करते हो फिर आपके सामने में इस तरह से एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे हम लोगों ने सेलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट में यहाँ HDFC payment gateway है, इस पर क्लिक करके नीचे पे फी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे फी पे क्लिक करते हो फिर आपके सामने में इस तरह से एक नया इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ यूजर डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा और नीचे SeatAcceptanceFee में फिर से आपको HDFC payment gateway पे क्लिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो फिर आपके सामने में एक ईएमआई का भी ऑप्शन आएगा, तो इसको मैं कैंसिल करता हूँ। अगर आप ईएमआई के थ्रू जाना चाहते हो तो वो भी चले जाओ, लेकिन थोड़ा सा पेचीदा होता है इसलिए मैं इसको स्किप करता हूँ। यहाँ से इसको कैंसिल करने के बाद आपके सामने में इस तरह से एच डी एफ सी का बैंक का जो पेमेंट गेटवे है वो ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे पे विद पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने में बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं। मैंने यहाँ पे डेबिट कार्ड से पेमेंट किया था। पहले मैं यहाँ पे यूपीआई के थ्रू पेमेंट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वहाँ से मेरा ट्रांजैक्शन जो है वो एक्सीड हो रहा था। बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ये प्रॉब्लम आया था। तो आप यूपीआई छोड़ करके अगर आप आ, कोई अदर ऑप्शन सेलेक्ट करते हो, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, तो उससे आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। ट्रांजैक्शन करते टाइम आपको थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लग सकता है, लेकिन आप ट्रांजैक्शन जब भी कर रहे हो तो आप बैक ना करें, कैंसिल का ऑप्शन ना करें जब तक कि आपका ट्रांजैक्शन पूरा सक्सेसफुली नहीं हो जाता है। पेमेंट हो जाने के बाद कुछ इस तरह से आपके पास एक मैसेज आता है, your transaction has been completed successfully. फिर यहाँ से आप गो बैक करके अपना प्रोफाइल फिर से चेक करोगे तो वहाँ पे आपको आपका जो पेमेंट है वो सक्सेस दिख जाएगा, आपका ट्रांजैक्शन नंबर और बाकी सारा डिटेल वहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो या पीडीएफ भी बना करके आप रख लो। बस इसी तरह से हम लोगों ने अपना पेमेंट कर लेना है। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, मैक्सिमम शेयर करें। NCHM Counselling से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।